नमस्कार, Bole Bihar में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है अभिषेक तिवारी। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, सबसे अहम खबर daroga bahali से जुड़ी हुई आ रही है। 2446 daroga bahali से जुड़ी हुई आ रही है। दरअसल यह खबर 2446 daroga bahali में जितने अभ्यर्थी चयनित हुए हैं उनको एक बड़ी राहत मिली है। पटना हाईकोर्ट ने जो पहले स्टे लगाया था उस स्टे को अब समाप्त कर दिया है। पटना हाईकोर्ट ने अब स्टे हटा लिया है। दरअसल आपको बताते चलें कि 2446 daroga bahali को लेकर के कई बार प्रदर्शन हुए, कई बार भ्रष्टाचार के आरोप लगे, कई आरोपों के मामले में अब अभ्यर्थी जो हैं वो कोर्ट का रुख भी कर चुके हैं। उसी में से एक मामला था कट ऑफ को लेकर के, यानी कट ऑफ ज्यादा होने के बावजूद भी जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया था, तमाम वैसे अभ्यर्थियों को लेकर के था, वैसे अभ्यर्थी आयोग को चुनौती देने कोर्ट में पहुंच गए थे। कोर्ट ने इस पूरे मामले पर सुनवाई करते हुए स्टे लगा दिया था, लेकिन अब खबर यह आ रही है कि कोर्ट ने अपना स्टे वापस ले लिया है। बहुत जल्द उन तमाम अभ्यर्थियों की वकील रितिका रानी से हम बात करेंगे और फिर आपको स्पष्ट कर देंगे कि स्टे वापस लिया गया है तो किस शर्तों के साथ वापस लिया गया है, कोर्ट का क्या फैसला रहा, आगे क्या होने वाला है। हालांकि तमाम मसले पर हम अभी बातचीत करेंगे। फिलहाल आपके लिए सबसे बड़ी और राहत भरी खबर यह है कि 2446 बहाली में जो भी प्रक्रियाएं लंबित हैं, जो भी प्रक्रियाएं रुक गई थी, बाधित हो गई थी, उन प्रक्रियाओं को पूरा करने के लिए अब आयोग या फिर यूं कह सकते हैं कि प्रशासनिक विभाग स्वतंत्र है। किसी भी प्रकार का अब नाटक किए बिना तमाम अभ्यर्थी जो भी चयनित हैं, जो लगातार लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं, उन्हें Rajgir ट्रेनिंग सेंटर के लिए कब भेजा जाएगा, कब भेजा जाएगा, तो उनके लिए अब रास्ता साफ हो गया है। देखना है कि जो सामान्य प्रशासनिक विभाग है वो कब तक इन तमाम लोगों की ज्वाइनिंग करा के, ज्वाइनिंग प्रक्रिया की जो सूची है वो दरोगा आयोग अपने तरफ से कंप्लीट करते हुए, पूरी करते हुए पूरी प्रक्रिया और सामान्य प्रशासन विभाग को सूची भेज चुकी है। लेकिन सामान्य प्रशासन विभाग की लेट लतीफे की वजह से अब तक चयनित अभ्यर्थी ट्रेनिंग के लिए नहीं जा पाए हैं। अब सवाल यह है कि आखिरकार ये देर क्यों, वजह चाहे जो कुछ भी हो, लेकिन अब उन तमाम चयनित अभ्यर्थियों का रास्ता साफ हो गया है, Rajgir जाकर अब वो ट्रेनिंग कर सकते हैं। हालांकि फिलहाल अभी देखने वाली बात है, 2446 एक ऐसी बहाली रही जिसमें तमाम तरीके के आरोप लगे, कई भ्रष्टाचार के मामले सामने आए, पेपर लीक होने का मामला भी सामने आया, अभी शारीरिक दक्षता परीक्षा को लेकर के भी मामले कोर्ट में लंबित हैं। तमाम ऐसे मामले हैं जो 2446 में घटित हुए और जिस संदर्भ में अब भी कोर्ट में लगातार वो लंबित चल रहे हैं, कोर्ट की सुनवाई चल रही है। अब देखना है कि इन तमाम सुनवाइयों पर, तमाम आरोपों को लेकर के कोर्ट अपना क्या फैसला सुनाता है। फिलहाल चौबीस सौ छियालीस कट ऑफ को लेकर के जो कोर्ट ने स्टे लगाया था, उस स्टे को अब कोर्ट ने हटा दिया है, उस प्रतिबंध को कोर्ट ने हटा दिया है। उम्मीद है बहुत जल्द तमाम अभ्यर्थी जो चयनित हो गए हैं उनकी ट्रेनिंग के लिए सरकार जल्द से जल्द निर्देश जारी करे, प्रशासनिक विभाग की तरफ से बहुत जल्द निर्देश जारी कर दिया जाए और उन्हें अब ट्रेनिंग के लिए Rajgir भेज दिया जाए। देखना है सरकार कब तक इस पर एक्शन लेती है। पुलिस प्रशासनिक जो प्रशासनिक विभाग है, सामान्य प्रशासनिक विभाग, वो कब तक एक्शन लेता है और कब तक इनका शेड्यूल बना करके भेजता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।